आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं वेदांता स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि इसके जो ट्रेंड थे वो काफी अप ट्रेंड में ये स्टॉक ट्रेड होते हुए दिखा था, जिसमें हमने चीप न्यूज सुनी थी फॉक्सकॉन के साथ वाली, और इस समय इसके चार्ट को इजीली समझने की कोशिश करेंगे। इस समय अगर डेली टाइम फ्रेम में इस स्टॉक को देखें तो टेक्निकली ये स्टॉक अपने मेजर सपोर्ट 280 के नियर अराउंड सपोर्ट लेते हुए दिख रहा है। इस समय इस स्टॉक को देखेंगे तो चीप के न्यूज के बाद जिस प्रकार से इस स्टॉक के ट्रेंड दिखे, इस स्टॉक ने 280 से 320 तक के लेवल्स को टच किए और 320 के प्राइस के नियर अराउंड लग रहा था कि स्टॉक 400 तक के लेवल को टच करेगा, लेकिन वो न्यूज मिसलीडिंग न्यूज साबित हुई और अगेन स्टॉक देखेंगे 320 से 280 के प्राइस पे गिरते हुए दिखा है। 280 के प्राइस पे अगेन मेजर सपोर्ट स्टॉक लेते हुए दिख रही है। बहुत सारे लोगों का क्वेरी था, सर हमने 320 310 के प्राइस पे बाइंग कर रखा है, इस समय क्या करना चाहिए? तो मुझे लग रहा है जिस प्रकार से चार्ट आप देखेंगे आरएसआई इज अराउंड 54 और जिस प्रकार से ये सपोर्ट ले रहा है तो एक रिवर्सल अगेन इस स्टॉक में 300 320 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। क्योंकि न्यूज के कारण जो ट्रेंड बनी थी वो ट्रेंड अब हटते दिख दिख चुका है और इस समय 350 टू 400 तक के लेवल, और देखेंगे कि ये गैप डाउन भी हमने देखा था, यहां आपको 370 के नियर अराउंड दिख रहा होगा, वो गैप डाउन ये स्टॉक फिल करते हुए 400 तक के level within maximum 3 to 5 month के ड्यूरेशन में दिख सकता है। इसके साथ ही इस समय आप देखेंगे कि गवर्नमेंट का काफी अच्छा खासा सपोर्ट रहा है और इस समय न्यूज देखेंगे सिक्सटीन फिफ्टीन सितंबर की ये न्यूज है कि Vedanta has been declared as the highest highest bidder of geo Geography geography and its departmental extension coal block को लेकर के, जो कि लोकेटेड है सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर उड़ीसा में है, और trans B of commercial coal block auction जो गवर्नमेंट की तरफ से किया गया, मिनिस्ट्री ऑफ कोल की तरफ से ये कंडक्ट किया गया था, उसमें हाईएस्ट बीडर जो है वो वेदांता निकल के आई है और इसका ट्रेंड आपको इस स्टॉक पे श्योरली देखने को मिलने वाला है। और इस समय जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो एसएल फॉलो करेंगे, 250 के नीचे के एसएल को स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे।